हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आपको बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। साथियों, आज हम आपके साथ जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं, ये आपका बहुत मनपसंद विषय है, आपको बहुत पसंद है ये विषय, और हमारी ये जो चर्चा हम आपके साथ करते हैं ये इसको आप बहुत पसंद कर रहे हैं और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आपके हमको मिल रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो साथियों, ये जो विषय है ये है मंथली love rashifal, और ये मंथली love rashifal जो है august 2023 का है। और आज जो हम चर्चा करने वाले हैं इस कार्यक्रम के दौरान, वो जो kark लगन राशि के जातक हैं, जिनका कैंसर असेंडेंट है, उनके विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि आपकी लव लाइफ किस दिशा में जाएगी, आप क्या कहते हैं अगस्त के महीने में गोचर में जो स्थिति है ग्रहों की, सितारों की, वो आपको कितना सपोर्ट करेंगे अगस्त के महीने में और कितना नहीं करेंगे। ये सारी जानकारी हम आपको आज के इस कार्यक्रम में देने वाले हैं, जो हमारे kark राशि, kark लगन राशि के मित्र हैं उनके लिए। तो आइए सबसे पहले हम चर्चा आरंभ करते हैं जो सिंगल जातक हैं उनके लिए, कि सिंगल जो जातक हैं उनका august 2023 में कैसा रहने वाला है। तो प्रिय साथियों, माह के आरंभ से लेकर के और माह के मध्य तक का जो समय है, अगस्त के महीने की बात हो रही है आपसे साथियों, तो पहले जो ये 16-17 दिन का जो समय रहेगा अगस्त के महीने का, इसमें आपकी जो सोच है वो बहुत ही सही दिशा में होगी। यूं तो आप पूरे महीने बहुत ही रोमांटिक मूड में रहेंगे और आपका जो रोमांस के साथ साथ जो आपका बुद्धि है वो भी बहुत सही दिशा में काम करेगी। किस बात को लेकर के? इस बात को लेकर के कि भाई जिस के भी साथ आपका जो भी आपका मित्र है, जिसके साथ आपके संबंध आप बनाना चाहते हैं हमेशा के लिए, या जिसको आप पसंद करते हैं या जिसको पसंद कर चुके हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो आपकी जो विचार है या जो सोच है वो बहुत सही दिशा में चलेगा और आप हर चीज़ को बहुत सही तरीके से सोच समझ करके, बावजूद इसके कि आप रोमांस से भरपूर रहेंगे, फिर भी बहुत सोच विचार करके आगे चलेंगे। ये तो एक बहुत पॉजिटिव साइन है जो आपके ग्रहों के द्वारा हमें आपके अंदर दिखाई दे रहा है कि ऐसा रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ बात ये भी है, अगर सिक्के का दूसरा पहलू हम देखें तो क्या है कि देखिए, ये चीज़ तो नज़र तो आती है कि आपका जिसको आप चाहते हैं उसके साथ आपकी बॉन्डिंग बढ़े आपकी तरफ से, क्योंकि बहुत पॉजिटिव आपकी, मैंने जैसा कहा कि सोच है, तो आप तो बहुत पॉजिटिव वे में आगे चलने की कोशिश करेंगे। और ऐसा नहीं है कि उधर से भी आपको रेस्पॉन्स ना मिले, मिलेगा उधर से भी, लेकिन जितना आप उम्मीद करेंगे उनकी ओर से उतना रेस्पॉन्स आपको नहीं मिलेगा। और एक और बात ये भी है जो बताते हुए थोड़ा सा हमें तकलीफ हो रही है, वो ये है कि दोनों तरफ चाहत तो है और रहेगी, लेकिन इसमें अभी फ़िलहाल सफलता प्राप्ति के योग आपके लिए नहीं बन रहे हैं, जबकि आप भी उनको पूरी तरीके से पसंद करते हैं। पसंद करते क्या हैं, आप पसंद कर चुके हैं। और ऐसा नहीं है कि वो भी, उनकी भी आपके लिए यस है, और ये बात, ये फीलिंग्स उनकी आप अच्छी तरह से समझते हैं, बेहतर तरीके से समझते हैं, लेकिन कोई ना कोई बीच में ऐसा कारण बनेगा, कोई रीज़न ऐसा कोई बड़ा आएगा कि जिसकी वजह से ये चीज़ें जो हैं वो पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो पाएंगी, मतलब बात आगे बढ़ नहीं पाएगी। जिस हिसाब से दोनों ओर एक पॉजिटिव साइन दिखता है, आपकी ओर से भी उनकी ओर से भी, उस हिसाब से चीज़ें जो हैं आगे बढ़ती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। बीच में कुछ ना कुछ उसमें अटकलें कह लीजिए, कुछ परेशानियां कह लीजिए, कुछ प्रॉब्लम्स कह लीजिए, कुछ इस तरीके की चीज़ें आपके को फेस करनी पड़ेंगी, जिसके कारण ये आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे या आगे बढ़ने में थोड़ी समस्या रहेगी। हालांकि मैं फिर वहीं पर आता हूं दोबारा जहां से मैंने आरंभ किया था कि रोमांस तो आपके पूरे महीने रहेगा, आप पूरे रोमांस के मूड में रहेंगे, रोमांच आपके दिल और दिमाग में छाया रहेगा, सब कुछ रहेगा, लेकिन बीच में कुछ समस्याएं जो ये आ रही आती हुई दिखती हैं, ये आपको सफलता की ओर ले जाती हुई नहीं दिखती कि आप अपने इस जो भी आप जिसको अपना मित्र मानते हैं, जिसने आपको भी अपना मित्र माना है, कि वो पूरी तरीके से, हालांकि कोशिश मैंने बार बार बोल रहा हूँ कि दोनों ओर से रहेगी, लेकिन फिर वही बात कह रहा हूँ बीच में कि कोई समस्या ऐसी आएगी, कोई कारण ऐसा बनेगा कि जिसका आपको भी रंज होगा, उनको भी होगा कि भाई आखिर ऐसा ये क्यों होना था, ऐसा क्यों हुआ, सब कुछ ठीक चल रहा था, सब कुछ सही चीज़ दिशा में चीज़ें चल रही थी, उसके बावजूद भी ये कोई ना कोई ऐसी समस्या हमारे बीच में क्यों आ गई। तो इस प्रकार का आपको भी तकलीफ़ रहेगी, उनको भी रहेगी। और ये मैंने जैसा अभी कहा था कि ये शुरू के पंद्रह दिन तो ज़्यादा ही रहेगा ये चीज़, आपका उनकी ओर झुकाव और उनका आपकी ओर, ये ज़्यादा रहेगा शुरू के सोलह सत्रह दिन, यानी कि सत्रह तारीख तक कह लीजिए, एक अगस्त से सत्रह अगस्त के बीच का जो समय है, इसमें तो आपका उनके प्रति और उनका आपके प्रति बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन उसके बाद जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा उसमें कमी आते हुए आप महसूस करेंगे, निश्चित रूप से करेंगे, बिल्कुल करेंगे। हालांकि रोमांस में कमी नहीं रहेगी आपके, और बावजूद इसके आपको इसमें कमी नज़र आएगी। तो ये चीज़ जो है इस अगस्त के महीने में हमें पूरी होती हुई दिखती नहीं है। ये आपकी जो चाहत है, आपका जो प्यार है, ये कंप्लीट होते हुए दिखता नहीं है, इनकम्प्लीट होता हुआ रह, रह जाएगा, इनकम्प्लीट कह सकते हैं इसको हम। तो उस, अब आगे बात करते हैं कि जो आप में से जिनका लव अफेयर चल रहा है, जिनका रिलेशनशिप भी है, यानी कि वो रिलेशनशिप में भी है, लिव इन रिलेशन में रह रहे हैं या अफेयर चल रहा है, तो उनका कैसा रहेगा, उनके लिए भी बताना चाहेंगे। उनके लिए भी देखिए ये है कि आपका बेशक चल रहा है, पहले से चल रहा है अगर, तो आपको भी बताना चाहते हैं कि अगर पहले से आपका चल रहा है तो देखिए कुछ ना कुछ किसी ना किसी बात को लेकर के आपके मित्र को या तो आपसे शिकायत होगी या आपको उनकी ओर से कोई शिकायत, मतलब कुछ गिले शिकवे का दौर ज़्यादा रहेगा एक अगस्त से लेकर सत्रह अगस्त तक। उसके बाद आपका जो मित्र है वो आपके ऊपर पूरी तरह से मेहरबान रहेगा, उसका पूरा प्यार आप प्राप्त करेंगे। बेश-, बेशक चाहे आप अपनी ओर से कुछ ज़्यादा रिएक्ट ना करें, लेकिन आपका मित्र जो है वो आपके ऊपर पूरी तरीके से एक तरीके से न्यौछावर रहेगा, अपने आप को पूरा न्यौछावर कर देगा, ये स्थिति रहेगी। तो ये प्यार जो है ऐसा नहीं है प्यार ये पूरा आगे चलेगा, थोड़ा सा ये कमी रह सकती है कि आपकी ओर से कुछ थोड़े एक्टिविटीज़ ज़रा कम हो जाएं अपने इस प्यार के रिलेशनशिप को लेकर के, या आप कोई ऐसा कारण बन जाए कि जिसमें आप बिज़ी हो जाएं, कोई आपका शेड्यूल इतना फ-, मतलब उसमें आप बिज़ी हो जाएं जहाँ पर आप कार्य करते हो या इस तरीके का, तो आप उनको पूरा समय ना दे पाएँ, लेकिन आपका मित्र जो है वो उसका पूरा कमिटमेंट आपके साथ रहने वाला है और पूरा डेडिकेशन के साथ वो आपके ऊपर मतलब, तो ये प्यार जो है अच्छा रहेगा। और मैं तो ये ज़रूर कहूँगा कि हाँ, बेशक चाहे प्रोग्रेस ना हो, आप आगे ना बढ़ पाएँ बहुत ज़्यादा, इसको बहुत अधिक एंजॉय ना कर पाएँ अगस्त के महीने में, लेकिन एक जिसको कहते हैं ना विश्वास, भरोसा, कॉन्फिडेंस, वो ज़रूर रहेगा आपके बीच में। अब आगे बात करते हैं कि जो पॉइंट नंबर थ्री के जो मैरिड पर्सनस हैं, मैरिड कपल्स हैं, उनका कैसा रहेगा। तो प्रिय साथियों, आपके लिए बताना चाहेंगे कि जो मैरिड कपल्स हैं, महीने के आरंभ से लेकर महीने के मध्य के बीच का जो समय है ये मिला जुला रहेगा। वैवाहिक सुख जो प्राप्त करेंगे आप वो मिले जुले करेंगे, लेकिन माह मध्य से और माह के अंत के बीच का जो समय होगा ये भरपूर वैवाहिक सुखों का आनंद आप लेंगे। बस एक बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि आपका जो जीवन साथी है, जो आपका पार्टनर है, उसकी सेहत किसी कारण से खराब हो सकती है, तो उसको आप केयर जरूर करें। बीच में कोई ना कोई ऐसा कारण बन सकता है पूरे महीने में कभी भी कि उनकी हेल्थ को लेकर के कुछ समस्या बन जाए, तो उसके लिए आपको बहुत सावधान और सचेत हम करना चाहते हैं ताकि आप उनकी केयर कर सकें। लेकिन आपके प्यार में उनके प्रति कोई कमी नहीं रहेगी पूरे माह। अब आगे बात करते हैं कि भाई शादी तो हो गई, विवाह भी हो गया, सब कुछ हो गया, मैरिड हैं आप, लेकिन मैरिड होते हुए भी आपका कहीं पहले से कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है, तो उसकी स्थिति कैसी रहेगी, तो उसकी स्थिति भी बता देना चाहेंगे आपको। उसकी स्थिति ऐसी रहेगी, और ये आप अनुभव करेंगे kark लगन राशि के जातक अगस्त के महीने में, कि एक अगस्त से लेकर सत्रह अगस्त के बीच का जो समय होगा, आपका मिलना जुलना भी रहेगा आप, लेकिन खटपट भी ज़्यादा होगी और आपके मित्र को आपसे शिकायतें ज़्यादा रहेंगी, और वो शिकायतें किसी भी प्रकार की हो सकती हैं, कुछ भी हो सकती हैं। और ये जब वो उन कुछ ऐसी भी शिकायतें हो सकती हैं जिससे कि आपको चीज़ वो आप टॉलरेट ना कर सकें और आप भी ओवर रिएक्ट कर सक कर जाएं उनकी कुछ इस प्रकार की कंप्लेंट सुन करके, कि जो आपको ऐसा लगेगा उनकी बातें सुन करके कि भाई ये तो ऐसा तो है भी नहीं, लेकिन ये पता नहीं क्या क्या किस तरीके की बातें कर रहे हैं या कर रही हैं, तो उसमें फिर आप भी थोड़ा ओवर रिएक्ट कर सकते हैं, कुछ बुरा बुरा भला भी बोल सकते हैं। हालांकि बाद में आप भी रियलाइज़ करेंगे कि आपको ऐसा नहीं बिहेव करना चाहिए था। तो ये स्थिति जो है एक अगस्त से सत्रह अगस्त के बीच में रहने वाली है। सत्रह के बाद जो हालात हैं, सत्रह तारीख के बाद से और इकतीस तारीख के बीच में कोई विशेष प्रोग्रेस होती नहीं नज़र आती है, मामला शांत रहेगा। या तो आप ज़्यादा मिलने जुलने में बिलीव नहीं करेंगे उस समय पर, आप अपनी फैमिली लाइफ पर ज़्यादा अधिक फोकस करना पसंद करेंगे, तो ये स्थिति आपकी रहेगी। और अगर आप अपनी फैमिली लाइफ पर अधिक फोकस करेंगे तो यही ये भी एक कारण हो सकता है कि भाई आपके मित्र को ये चीज़ ज़्यादा पसंद ना हो कि आप उनको पूरा टाइम नहीं दे पा रहे हैं। टाइम भी देते हैं तो आप फिज़िकली वहाँ मौजूद रहते हैं, मेंटली कहीं और रहते हैं, ऐसा भी होता है। तो इन चीज़ों को लेकर के आपके साथ उनकी शिकायतें हो सकती हैं, उसके ऊपर आपको भी थोड़ा सा क्रोध आ सकता है, आप भी बुरा भला कह सकते हैं। हालांकि बाद में मैंने जैसा कहा कि आप रियलाइज़ करेंगे कि नहीं बोलना चाहिए था ऐसा, तो लेकिन ये सब चीज़ें जो हैं सत्रह अगस्त तक हैं। सत्रह के बाद आपका जो पूरा फोकस है वो अपने फैमिली पर, अपने जीवन साथी पर अधिक रहने वाला है। kark लगन राशि के जातकों का बहुत ही सिंपल वे में कह रहे हैं आपको, ग्रहों की स्थिति कुछ इसी प्रकार की इंडिकेशन दे रही है। अब आगे बात करते हैं आपसे कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के विषय में, कि भाई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन जो है वो कैसी रहने वाली है आपकी। आप kark लगन के राशि के जातक हैं और किसी भी कारण से आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में पहुंच चुके हैं और अब आप ये चाहते हैं कि ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन जल्दी से जल्दी ख़त्म हो, आपका उनके साथ मेल मुलाकात बढ़े, वो भी आपसे मिलें, आप भी उनसे मिलें, जैसे कि कभी पहले किया करते थे। तो मैं आपको ये साथियों बताना चाहूँगा kark लगन राशि के जातकों को जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं कि देखिए महीने की पहली तारीख से सत्रह तारीख तक का टाइम हम आपको दे रहे हैं।
एक तारीख से और सत्रह अगस्त के बीच का जो समय है, इसमें आप का जो सोच विचार है उनको लेकर के वो विचार आपके बड़े अच्छे रहेंगे। आप उनकी तकलीफ़ को तकलीफ़ समझेंगे और आप ये भी महसूस करेंगे कि भाई आखिरकार अगर ये ऐसा हुआ है और उन्होंने ऐसा किया है मेरे साथ, तो इसमें उन्होंने कुछ नाजायज़ नहीं किया या कुछ गलत नहीं किया, ये कुछ परिस्थितियों के कारण ऐसा हो गया। तो आप चीज़ों को बहुत ही समझदारी से हैंडल करने के मूड में रहेंगे और अपने मित्र को भी आप बहुत ज़्यादा परेशान करने के मूड में नहीं रहेंगे और यही इसी बात का इंतज़ार करेंगे और इसी बात पर विचार करेंगे कि भाई आराम से और सही तरीके से पहले वो अपना मूड बना लें कि क्या करना है क्या नहीं। उनको आप अननेसेसरीली टेंशन बॉदर नहीं करेंगे, टेंशन नहीं देंगे। इस प्रकार के विचार आपके रहेंगे। हाँ, और ये ज़रूर है कि आप की कोशिश तो यही रहेगी अंदरूनी तो इच्छा जिसको कहते हैं कि जल्दी से जल्दी अगर कुछ हो, चीज़ें निकल करके आएँ तो अच्छा है। लेकिन आपको बता दें, आपको इतना भी बताना चाहेंगे, आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं हम अब जो बोलने जा रहे हैं कि आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ज़रूर हैं, लेकिन आपका जो साथी है जिसके साथ आप थे पहले संबंध में, वो किसी कारणवश आपको अपनी ओर से कोई पॉजिटिव सिग्नल नहीं दे पा रहा था या दे दे पाया, जिसके कारण या कुछ कर नहीं पाया आपके साथ सहयोग, उसकी अपनी कुछ मजबूरियां थीं। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो आपको नहीं चाहता है या नहीं चाहती है। इसका एहसास आपको सत्रह अगस्त से लेके और इकतीस अगस्त के बीच में होगा, अच्छा खासा होगा कि वो भी आपको उतना ही आज भी पसंद करते हैं जितना पहले। ये चीज़ आप रियलाइज़ करेंगे। और इतना भी अगर पता लग जाए नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में होने के बाद कि वो व्यक्ति जिसके साथ मेरे अच्छे रिलेशन चल रहे थे, एक फ्रेंडली बहुत बढ़िया हमारा अफेयर था या जो भी था, और अब नहीं है, तो नहीं होने के बावजूद भी अगर इस प्रकार का कोई सिग्नल मिलता है, कोई इंडिकेशन आती है कि वो आज भी चाहत आपके लिए रखते हैं, तो ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। बेशक चाहे फ्रीक्वेंट मिलना ना हो या बातचीत ना हो, बातचीत तो हो जाए तो बात ही क्या है, लेकिन अगर ना भी हो तो भी ये बहुत बड़ी बात है। और ऐसी सम, इसकी ही संभावना अधिक है आपके केस में। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप kark लगन राशि के जातकों का मंथली love rashifal. आपको पसंद आया तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें, अधिक से अधिक मात्रा में इसको शेयर करें वीडियो को, ताकि आपके जो मित्रगण हैं या जो आपके सोशल सर्कल के लोग हैं वो भी इसको लाइक करें और इस इन्फॉर्मेशन का पूरा पूरा लाभ उनको मिले। और यदि आप ये चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर वीडियोस बनेंगे वे सभी नोटिफिकेशंस के साथ आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए फिर आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं। इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को यहाँ पर विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी मित्रों से भी इजाज़त लेना चाहेंगे। तो प्रिय साथियों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।